इस वीडियो में आज हम computer science का past papers 2019, इसमें हम क्लास 9th Federal Board का सब्जेक्टिव पार्ट सॉल्व करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। ये हमारे सामने computer science का 9th class का पेपर है जिसमें सेक्शन बी जो है इसमें शॉर्ट क्वेश्चंस मौजूद हैं और ये टोटल हमारे पास थर्टीन शॉर्ट क्वेश्चंस हैं जिसमें जिसमें से हमने क्या करना है, सिर्फ नाइन क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं। तो आइए शुरू करते हैं अपने क्वेश्चन नंबर वन के साथ। तो पहला सवाल पूछा गया है कि compare first and third generation of computer. <clears throat> हमने फर्स्ट और थर्ड जनरेशन के जो कंप्यूटर हैं इन्हें आपस में कंपेयर करना है। तो इसका जवाब हम कुछ इस तरह से लिखेंगे। इस सवाल का जवाब हमने इस तरह से तीन लाइंस में लिख देना है जिसमें हम फर्स्ट और थर्ड जनरेशन ऑफ कंप्यूटर का कंपैरिजन करेंगे। इसमें हम ये कहेंगे कि फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर जो थे वो साइज में काफ़ी बड़े थे और महंगे थे, जबकि थर्ड जनरेशन ऑफ कंप्यूटर जो थे वो साइज में काफ़ी ज़्यादा स्मॉल थे और कम महंगे थे। थर्ड जनरेशन में जो टेक्नोलॉजी इस्तेमाल हुई वो थी हमारे पास इंटीग्रेटेड सर्किट, जिसकी वजह से वो फर्स्ट जनरेशन से काफ़ी ज़्यादा फास्ट थे। तो ये सवाल का जवाब है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अगला सवाल हमसे पूछा गया है कि नेपियर बोन जो है इसे हमने डिस्क्राइब करना है। तो इस सवाल का जवाब हम इस तरह से लिखेंगे कि नेपियर बोन जो था वो एक पुराने ज़माने का कंप्यूटर था जो कि इस्तेमाल होता था कॉम्प्लेक्स मैथमेटिकल कैलकुलेशन के लिए, और ये एक मैकेनिकल कंप्यूटर है और इसके अंदर ये ख़ास तौर पे इस्तेमाल होता था मैथमेटिकल डिवीजन के अंदर जो कोशेंट वैल्यू है उसको गेट करने के लिए हम इस कंप्यूटर का इस्तेमाल करते थे। तो ये सवाल का जवाब आपने इस तरह से लिखना है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला सवाल पूछा गया है जिसमें हमने बताना है कि ऑपरेटिंग सिस्टम के तीन मकासद कौन से हैं। तो इस सवाल का जवाब कुछ इस तरह से होगा। पहला ऑब्जेक्टिव जो ऑपरेटिंग सिस्टम का होता है वो ये होता है कि ये एक इंटरफेस प्रोवाइड करता है यूजर और कंप्यूटर के बीच में। ये आपने पहला ऑब्जेक्टिव लिखा। उसके बाद आपने अगला ऑब्जेक्टिव लिखना है कि ये इस्तेमाल होता है कंप्यूटर हार्डवेयर रिसोर्सेज को मैनेज करने के लिए। और तीसरा ऑब्जेक्टिव आपने ये लिखना है कि ये एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर को कंप्यूटर पे रन करने के लिए इस्तेमाल होता है। तो यहाँ पे आके हमारा थर्ड क्वेश्चन जो है इसका आंसर कंप्लीट हो जाएगा। अब हम सॉल्व करेंगे next fourth question. Fourth question हमारे पास ये है जिसमें पूछा गया है कि <clears throat> managing data से क्या मुराद है और ये क्यों ज़रूरी होता है। तो इस सवाल का जवाब हम इस तरह से लिखेंगे थ्री लाइंस में कि मैनेजिंग डाटा से मुराद है कि आपने डाटा को स्टोर किया कंप्यूटर्स पे और फिर आपका डाटा जब स्टोर हो जाता है फिर आप उस डाटा को हासिल करने के लिए उस डाटा को रिट्रीव करते हैं। तो ये सब कुछ किस वजह से, ये क्या होता है कि आप डाटा को मैनेज कर रहे होते हैं। और ये क्यों इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि इससे डाटा की एक्सेसिबिलिटी, डाटा को आप किसी वक्त भी एक्सेस करना चाहें आप कर सकते हैं। डाटा की रिलायबिलिटी जो है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है, यानी उसके ऊपर काफ़ी ट्रस्ट किया जाता है क्योंकि हमारा डाटा बिल्कुल करेक्ट होता है और डाटा ज़्यादा सिक्योर हो जाता है डाटा मैनेजमेंट की।
की वजह से। तो इस वजह से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो ये हमारे फोर्थ क्वेश्चन का आंसर है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। अगला सवाल है कि आपने डिस्क्राइब करना है टाइम शेयरिंग ऑपरेटिंग सिस्टम। तो टाइम शेयरिंग ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है, इसका आंसर हम कुछ इस तरह से लिखेंगे। तो टाइम शेयरिंग ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है, ये एक इक्वल सीपीयू टाइम प्रोवाइड करता है हर उस प्रोसेस को जो कि सीपीयू पे रन हो रहा होता है, क्योंकि सीपीयू ने अपना टाइम देना होता है हर प्रोसेस को। तो time sharing operating system CPU को मैनेज करता है कि वो अपना हर प्रोसेस को इक्वल टाइम देता है, और टाइम जो दिया जाता है सीपीयू की जानिब से हर प्रोसेस को, इसको टाइम स्लाइस कहते हैं, और ये बड़ा इंपॉर्टेंट टर्म है टाइम शेयरिंग ऑपरेटिंग सिस्टम के हवाले से। तो ये हमारे पास फिफ्थ क्वेश्चन जो था ये उसका आंसर है। अब चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। क्वेश्चन नंबर सिक्स में हमसे पूछा गया है कि हमने माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के की जो एप्लीकेशन है, ये जिसको इस्तेमाल है, उसके तीन एरियाज कौन से हैं। कोई से भी आपने तीन एरियाज के नाम ले देने हैं जहां पे माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल का इस्तेमाल होता है। तो इस सवाल का जवाब कुछ इस तरह से हम लिखेंगे। तो ये तीन एरियाज कुछ इस तरह से हैं कि एरिया वन इस्तेमाल होता है माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल बिजनेस में, प्लानिंग के लिए, बजटिंग के लिए, टेस्टिंग के लिए, एजुकेशन सेक्टर में इस्तेमाल होता है, टीचर्स इसको अप्लाई करते हैं ताकि स्टूडेंट्स के रिपोर्ट कार्ड या डिफरेंट परफॉर्मेंस रिजल्ट्स हासिल किए जा सकें। या तीसरा एरिया ये इंडिविजुअल स्पेस में, यानी कि हर बंदा अपने ज़ाती लेवल पे अपनी स्केजुलिंग और प्लानिंग के लिए इसका इस्तेमाल करता है। तो ये इसका सवा, सवाल का जवाब है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेवन में हमसे पूछा गया है कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का जब हम इस्तेमाल करते हैं तो इसमें हेडर और फुटर जो होते हैं वो क्यों ज़रूरी होते हैं। तो इस सवाल का जवाब हम कुछ इस तरह से लिखेंगे कि हेडर और फुटर इसलिए ज़रूरी होते हैं क्योंकि जो हेडर होता है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में वो हमें ओवरऑल इंफॉर्मेशन देता है उस डॉक्यूमेंट के हवाले से, जिसमें उस कंपनी का लोगो, उसका कॉन्टैक्ट नंबर हमें वहाँ पे दिया हुआ होता है। जबकि जो फुटर होता है उसमें सिंपल एक पेज नंबर जो कि पेज के बिल्कुल आखिर में आता है, या फिर कॉपीराइट इंफॉर्मेशन होती है। तो इस वजह से हेडर और फुटर हमारे वर्ड डॉक्यूमेंट में बड़े ही ज़रूरी होते हैं। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। क्वेश्चन नंबर एट में हमसे पूछा गया है कि एटेन्यूएशन और डिस्टोर्शन में क्या फ़र्क है, दोनों में डिफ्रेंशिएट करें। तो इस सवाल का जवाब हम कुछ इस तरह से लिखेंगे कि एटेन्यूएशन जो है वो दरअसल क्या होता है, उसके अंदर जो स्ट्रेंथ होती है सिग्नल की वो रिड्यूस हो जाती है, वो कम हो जाती है और सिग्नल वीक हो जाता है। जबकि जो डिस्टॉर्शन है वो क्या है, वो सिग्नल की फ्रीक्वेंसी में चेंज को कहा जाता है, यानी सिग्नल की फ्रीक्वेंसी चेंज होती है जिससे उसकी बेसिक वेव फॉर्म जो होती है वो अल्टर हो जाती है, वो चेंज हो जाती है। या जो डिफरेंट फ्रीक्वेंसी कंपोनेंट्स होते हैं उस वेव फॉर्म के अंदर, उनका जो आपस में रिलेशनशिप है वो जब चेंज होता है तो ओवरऑल वेव फॉर्म चेंज होती है, जिसकी वजह से एक सिग्नल के अंदर एक तब्दीली आती है, सिग्नल ख़राब हो जाता है, सिग्नल वीक नहीं होता, सिग्नल ख़राब हो जाता है। तो डिस्टोर्शन में हमारे पास ये कहलाता है, जबकि अटेन्यूएशन बाकायदा सिग्नल के वीक होने को कहा जाता है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ।
क्वेश्चन नंबर नाइन में हमसे पूछा गया है कि बैंडविड्थ क्या होती है, इसे हमने बताना है। तो इस सवाल का जवाब हम इस तरह से लिखेंगे कि बैंडविड्थ कहते हैं कि टोटल अमाउंट ऑफ डाटा जो है, जो कि बिट्स की फॉर्म में ट्रेवल कर रहा है, वो सेंड किया जा सकता है, भेजा जा सकता है वन पॉइंट टू अनदर, एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक in a certain period of time, यानी एक लिमिटेड टाइम में कितना डाटा ट्रांसफर होगा। ज़्यादा डाटा ट्रांसफर होगा इट मींस बैंडविड्थ ज़्यादा है, कम डाटा ट्रांसफर होगा इट मींस कि बैंडविड्थ कम है। और इसे मेजर किया जाता है बिट रेट में, ये इसका यूनिट है जिसको हम बिट्स पर सेकंड भी कहते हैं। तो ये हमारे पास था क्वेश्चन नंबर नाइन। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ। क्वेश्चन नंबर टेन में हमसे पूछा गया है कि हमने बताना है कि डाटा ट्रांसमिशन जो है उससे क्या मुराद है। तो डाटा ट्रांसमिशन कहते हैं process of transferring data between two or more digital devices. दो डिजिटल डिवाइसेस के दरमियान जो हम डाटा ट्रांसफर करते हैं वो डाटा एनालॉग भी हो सकता है, डिजिटल भी हो सकता है, और इसकी वजह से दो डिवाइसेस आपस में बात कर सकती हैं। तो ये कहलाता है डाटा ट्रांसमिशन। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर इलेवन में हमसे पूछा गया है कि हमने डिफ्रेंशिएट करना है सर्वर कंप्यूटर और क्लाइंट कंप्यूटर को। तो इस सवाल का जवाब हम इस तरह से लिखेंगे कि सर्वर क्या है, वो एक प्रोग्राम भी हो सकता है, कंप्यूटर प्रोग्राम भी हो सकता है, ये एक हार्डवेयर मशीन हो सकती है जो वेट करती है इनकमिंग रिक्वेस्ट की। और क्लाइंट क्या होता है, वो भी एक प्रोग्राम या मशीन हो सकता है जो रिक्वेस्ट सेंड करता है सर्वर को। यानी कि आसान लफ्जों में सर्वर क्या है, एक कनेक्शन पॉइंट है बहुत सारे क्लाइंट्स के लिए जो कि बहुत सारी रिक्वेस्ट को हैंडल करता है। तो ये दोनों में फर्क है सर्वर में और क्लाइंट में। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की तरफ। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में हमसे पूछा गया है कि इंफॉर्मेशन प्राइवेसी क्या होता है, इसका क्या मतलब है। तो इस सवाल का जवाब हम इस तरह से लिखेंगे कि इंफॉर्मेशन प्राइवेसी से मुराद ये है कि किसी भी शख्स की पर्सनल इंफॉर्मेशन, उसकी प्राइवेसी, उसकी हिफाजत, और उसको ये आमतौर पे जो प्राइवेसी पर्सनल इंफॉर्मेशन है ये रिलेट करती है पर्सनल डाटा जो कि कंप्यूटर सिस्टम में स्टोर किया जाता है। ऐसा कि किसी भी शख्स के या किसी भी कंपनी के मेडिकल रिकॉर्ड्स, फाइनेंशियल डाटा, उसका क्रिमिनल रिकॉर्ड, पॉलिटिकल रिकॉर्ड या बिजनेस से रिलेटेड इंफॉर्मेशन, ये तमाम उसकी पर्सनल इंफॉर्मेशन है। इसको प्राइवेट करना, इसको रिस्ट्रिक्ट करना लिमिटेड यूजर्स तक या अपने तक, इसको दूसरों को ना दिखाना, ये दरअसल इंफॉर्मेशन प्राइवेसी कहलाता है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्टीन जो कि लास्ट क्वेश्चन है, इसके अंदर हमसे पूछा गया है कि हमने डिफ्रेंशिएट करना है ऑथेंटिकेशन और ऑथराइजेशन को। तो इस सवाल का जवाब हम इस तरह से लिखेंगे। हम यहाँ पे लिखेंगे कि ऑथेंटिकेशन और ऑथराइजेशन में ये डिफरेंस है कि ऑथेंटिकेशन से मुराद होती है कि जब भी कोई शख्स अपनी आइडेंटिटी को कंफर्म करता है यूज़र नेम और पासवर्ड के ज़रिए, जबकि ऑथराइजेशन से मुराद क्या है कि कोई भी शख्स जो है उसको एक यूज़र नेम और पासवर्ड दिया जाता है ताकि वो किसी भी कंप्यूटर सिस्टम को एक्सेस कर सके। तो ये फ़र्क है ऑथेंटिकेशन में और ऑथराइजेशन में। तो आज की इस वीडियो में हमने computer science नाइन्थ क्लास का जो शॉर्ट क्वेश्चन पार्ट होता है 2019 का, उसमें 13 क्वेश्चन जो होते हैं वो तमाम के तमाम आज हमने इस वीडियो में सॉल्व किए हैं।